दोस्तों, Blood Pressure एक ऐसी क्रॉनिक lifestyle इलनेस है जो कि अक्सर फैमिलीज़ में रन करती है। अगर आपको एक बार Blood Pressure हो जाता है तो अक्सर ये माना जाता है कि ये आपको सारी ज़िंदगी रहेगा और हमेशा इसकी दवाइयाँ आपको खाते रहनी पड़ेंगी। लेकिन बहुत कम लोग हैं जो ये जानते हैं कि अगर आप कुछ एक lifestyle मॉडिफिकेशंस को अपना लें, अपनी ज़िंदगी में कुछ पॉजिटिव चेंजेस ले आएँ और कुछ एक ayurvedic remedies को इस्तेमाल करना शुरू कर दें, तो इसकी मदद से आप न सिर्फ अपने Blood Pressure को कंट्रोल कर सकते हैं बल्कि इसको किसी हद तक रिवर्स भी कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इसी पर बात करने वाले हैं, जहां मैं आपको बताऊंगा तीन नेचुरल ayurvedic remedies के बारे में, जिसमें से कि फर्स्ट टू रेमेडीज़ जो हैं वो आपको अपने घर पे ही बनानी है, यानी आप खुद ही इसको बना सकते हैं कुछ होम रेमेडीज़ की मदद से। और लास्ट जो रेमेडी मैं आपको आज बताऊंगा वो एक रेडीमेड ayurvedic मेडिसिन है जो कि अगेन आपके Blood Pressure को कंट्रोल करने में नेचुरली आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी। तो अगर आप कोई Blood Pressure पेशेंट हैं दोस्तों और जानना चाहते हैं कि कैसे आप इस Blood Pressure की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं, कैसे इसको नेचुरली कंट्रोल कर सकते हैं और कैसे इसको रिवर्स कर सकते हैं, तो आज की इस वीडियो में आपको बहुत कुछ अच्छी अच्छी जानकारी जानने को मिलेगी। हाय दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha. दोस्तों, Blood Pressure को हमें कैसे कंट्रोल करना है ये समझने के लिए हमें पहले समझना होगा कि कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि Blood Pressure को बढ़ाने का काम करते हैं। देखिए, जब भी हम बात करते हैं High blood pressure की तो दो फैक्टर्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। पहली चीज़ होती है अमाउंट ऑफ ब्लड जो कि हमारा हार्ट पंप करता है, और दूसरी चीज़ होती है रेजिस्टेंस यानी कि प्रेशर जो कि हमारी ब्लड वेसल्स या हमारी आर्टरीज उस ब्लड के ऊपर लगाती हैं। ये दो मेन फैक्टर्स होते हैं जो कि हमारे Blood Pressure को गवर्न करते हैं। तो जब भी हम बात करते हैं Blood Pressure को कंट्रोल करने की, तो हमें अपना सबसे पहले इस ब्लड वॉल्यूम को कम करना होता है और दूसरी चीज़ अपनी आर्टरीज को रिलैक्स करना होता है ताकि प्रेशर वहाँ पर कम हो सके। इसके लिए दोस्तों सबसे पहली और सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट जो होती है वो होती है lifestyle मॉडिफिकेशन। फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहले आपसे कहा जाता है कि भैया आप नमक कम खाइए। नमक कम खाने से क्या होता है कि हमारी जो ब्लड वॉल्यूम है वो कम हो जाता है और उसकी वजह से बीपी कम होने में हमें मदद मिलती है। इसके साथ साथ आपको कहा जाता है कि भैया आप स्ट्रेस से दूर रहिए, आप स्मोकिंग मत करिए और प्रॉपर नींद लीजिए। स्ट्रेस जब हमें होती है तो उसकी वजह से हमारी आर्टरीज कॉन्स्ट्रिक्ट करती हैं और प्रेशर बढ़ जाता है। इसी तरह से अगर हमें नींद कम आती है तो उसकी वजह से भी हमारी आर्टरीज सिकुड़ती हैं और Blood Pressure बढ़ जाता है। जब हम डीप स्लीप में होते हैं तो उस टाइम हमारी आर्टरीज जो है वो रिलैक्स करती हैं और बीपी डाउन होना शुरू हो जाता है। इसी तरह से अगर हम स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग भी हमारे ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट करने का काम करती है। ब्लड वेसल्स की जो वॉल्स होती हैं उनके लचीलेपन को कम करने का काम करती है, जिससे भी Blood Pressure जो है वो बढ़ जाता है। इसी तरह से आपसे कहा जाता है कि भाई आप एक्सरसाइज कीजिए, तो एक्सरसाइज करने से भी यही होता है कि हमारा जो हार्ट होता है वो प्रॉपरली काम कर पाता है और हमारी जो नसें होती हैं वो लचीली बनती हैं और वो रिलैक्स करती हैं, उसकी वजह से Blood Pressure कम होता है। इसके साथ साथ अक्सर आपने ये भी देखा होगा कि कहा जाता है भाई आप नॉन वेज आइटम्स मत लीजिए, तला भुना मत लीजिए और शुद्ध शाकाहारी और वेजिटेबल खाना लीजिए जिसमें तेल, मसाले, चिकनाई वगैरह कम हो, क्योंकि जितने भी नॉन वेज आइटम्स होते हैं उनके अंदर कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा होता है और कोलेस्ट्रॉल हमारी नसों के अंदर जमने के बाद, चिपकने के बाद वहाँ पर प्लैकिंग कर देता है और उससे भी हमारा Blood Pressure बढ़ जाता है। तो किसी भी ट्रीटमेंट को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों सबसे पहले हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इन lifestyle मॉडिफिकेशंस को अपनाएं, इन अच्छी आदतों को अपनाएं जिससे कि नेचुरली हमारा Blood Pressure जो है वो कम हो सके और वो सही रह सके। इसके साथ साथ कुछ एक ऐसी हर्बल रेमेडीज़ भी होती हैं, जैसे कि तीन रेमेडीज़ जो कि आज मैं आपको बताने वाला हूँ। ये रेमेडीज़ आपके Blood Pressure को अगेन और ज़्यादा अच्छी तरीके से और ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से कंट्रोल करने में आपकी मदद करती हैं। तो चलिए अब जान लेते हैं इन तीन रेमेडीज़ के बारे में कि ये कौन सी हैं और कैसे कैसे आपको इनका इस्तेमाल करना है। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर इस चैनल पर आप नए हैं और पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं और वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और उसके बाद बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले टाइम में भी इस तरह का जो कंटेंट है हम बनाएं तो आपको समय रहते उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। आपके Blood Pressure को कम करने के लिए पहला फॉर्मूला जो हम बना रहे हैं दोस्तों वो डिपेंड करता है सिर्फ दो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के ऊपर। पहली चीज़ जो इसमें आपको चाहिए वो है एप्पल साइडर विनेगर और दूसरी चीज़ है हनी। इसको बनाने के लिए आपको करना क्या है, सिर्फ एक ग्लास आपको चाहिए एक हल्का गुनगुना पानी और उस एक ग्लास के अंदर आपको डालना है आधा टीस्पून एप्पल साइडर विनेगर और एक टीस्पून हनी। इन दोनों चीज़ों को जब आप पानी के अंदर मिलाएंगे तो उसके बाद इसे आप इस्तेमाल करिए सुबह सुबह खाली पेट। रोज़ाना रेगुलरली जब आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो उससे आपकी बॉडी के अंदर कोलेस्ट्रॉल भी कम होगा और आपकी जो वैसोडाइलेशन होता है बॉडी के अंदर वो प्रोसेस भी बढ़ जाएगा। वैसोडाइलेशन का मतलब है कि जो आपकी ब्लड वेसल्स होती हैं, जो आर्टरीज होती हैं, उनको रिलैक्स करने में, उनको फैलने में ये मदद करेगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जितना ज़्यादा फैलेंगी आपकी आर्टरीज उतना ही ज़्यादा Blood Pressure आपके अंदर कम होगा। तो इन दोनों ही फिनोमिना की वजह से आपको Blood Pressure को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। और इसके साथ साथ क्योंकि एप्पल साइडर विनेगर और हनी से आपको और भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं तो वो एक एडेड एडवांटेज है जो कि आपको इस फॉर्मूले के साथ मिल जाती है। दूसरी होम रेमेडी जो कि आप अपने Blood Pressure को कम करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी बहुत ही सिंपल है और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। इसके लिए आपको अगेन सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। पहली चीज़ है ऑरेंज जूस और दूसरी चीज़ है कोकोनट वाटर।
इन दोनों चीज़ों को आपको आपस में मिलाना है टू इस टू वन के रेशियो में, यानी दो पार्ट्स ऑरेंज जूस के अंदर आपको एक पार्ट कोकोनट वाटर का मिलाना है और इसको इस्तेमाल करना है दिन में कम से कम दो बार। देखिए, जितने भी सिट्रस फ्रूट्स होते हैं जैसे कि संतरा है या ऑरेंज है, ये बहुत ही अच्छी चीज़ होती है आपकी बॉडी के अंदर से कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए और बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट भी आपको देती हैं। इसके साथ साथ आपकी जो बॉडी की ब्लड वेसल्स होती हैं उनको भी ये डायलेट करने का काम करती हैं और एक माइल्ड डायूरेटिक भी होती हैं। ये सभी फैक्टर्स मिलके आपको Blood Pressure को कम करने में मदद करते हैं। इसी तरह से जो कोकोनट वाटर होता है दोस्तों, इसके अंदर पोटेशियम कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है और पोटेशियम जो है ये हमारी बॉडी के अंदर सोडियम का जो इफेक्ट होता है Blood Pressure के ऊपर, उसको काउंटर करने का काम करता है और ये भी एक बहुत ही अच्छा और नेचुरल डायूरेटिक का काम करता है हमारी बॉडी के अंदर। और ये सभी चीज़ें मिलके जो है कहीं ना कहीं हमारी ब्लड वेसल्स को तो रिलैक्स करते ही हैं, हमारी बॉडी से जो पेशाब आने की प्रक्रिया होती है, जो यूरिनेशन होता है, उसको भी बढ़ा देती हैं और उसकी वजह से हमारा जो Blood Pressure है वो धीरे-धीरे कम होना शुरू हो जाता है। तीसरी होम रेमेडी जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा Blood Pressure Control करने के लिए वो है एक रेडीमेड आयुर्वेदिक मेडिसिन जिसका नाम है NVeda B Capsules। ये एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है दोस्तों जिसको एनवेदा नाम की कंपनी ने बनाया है, जिसके और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स मैं आप लोगों को रिकमेंड करता रहता हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अच्छे और काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव प्रोडक्ट्स इनके होते हैं। ये बी कैप्सूल जो है दोस्तों, ये ना सिर्फ आपकी Blood Pressure को कंट्रोल करने में आपकी मदद करता है, बल्कि इसके साथ-साथ स्ट्रेस को कम करने में, एंग्जाइटी को कम करने में और आपकी ओवरऑल बॉडी में एक तरह का सूदिंग इफेक्ट आपको प्रोवाइड करने में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। और ये एंग्जाइटी और स्ट्रेस और इस तरह की जो चीज़ें होती हैं ये बहुत ज़्यादा बड़ा फैक्टर होती हैं हमारे अंदर Blood Pressure को बढ़ाने के लिए। तो जब ये सभी चीज़ें आपको मिलती हैं, आपका Blood Pressure डायरेक्टली भी ये कंट्रोल करती है और ये एंग्जाइटी, स्ट्रेस वगैरह भी आपके कम करती है मेडिसिन, तो इन सभी चीज़ों से आपको बहुत ही अच्छे इफेक्ट और बहुत फास्ट रिजल्ट्स मिलते हैं। इस मेडिसिन को बनाने के लिए दोस्तों सात इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है। पहली चीज़ जो इसमें इस्तेमाल की गई है वो है सर्पगंधा। सर्पगंधा एक बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो कि बहुत समय से इस्तेमाल होती आई है एंशिएंट टाइम से आपके Blood Pressure को कंट्रोल करने के लिए। दूसरी चीज़ जो इसमें इस्तेमाल हो रही है वो है पुनर्वा। तीसरी चीज़ है गोक्षुरा। चौथी चीज़ है अश्वगंधा। पांचवी चीज़ है भूमि अमला की। छठी चीज़ है जटामासी और सातवीं चीज़ है अर्जुना। ये सात ऐसे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि इस मेडिसिन को बनाने के लिए इस्तेमाल किए गए हैं और बहुत ही अच्छे एक्सट्रैक्ट फॉर्म में और पाउडर फॉर्म में और पूरी प्योरिटी के साथ इस्तेमाल किए गए हैं। सर्पगंधा की अगर हम बात करें दोस्तों तो ये डायरेक्टली इफेक्ट डालता है हमारे सिस्टोलिक और डायस्टोलिक Blood Pressure के ऊपर और इन दोनों को ही कम करने का काम करता है।
पुनर्वा जो है ये एक डाययूरेटिक होता है जो हमारे पेशाब आने की जो प्रक्रिया है उसको बढ़ा देता है और इसकी वजह से ब्लड वॉल्यूम कम होता है और हमारा Blood Pressure कम होने में हमें मदद मिलती है। गोक्षुरा की अगर हम बात करें तो ये हमारे ब्लड वेसल्स को डायलेट करने का काम करता है और इसकी वजह से Blood Pressure कम होता है। और गोक्षुरा एक बहुत ही अच्छा जनरल हेल्थ टॉनिक भी है जो कि हमारी ओवरऑल हेल्थ एंड वेलबींग के लिए अच्छा होता है, मर्दाना शक्ति भी हमारी बढ़ाता है और एनर्जी प्रोवाइड करता है बॉडी के अंदर। भूमि अमलाकी की अगर मैं बात करूं तो ये भी एक डाययूरेटिक है और पेशाब ज़्यादा लाता है और Blood Pressure को कंट्रोल करने में मदद करता है। अश्वगंधा हमारी बॉडी में से कॉर्टिसोल हार्मोन का जो लेवल होता है उसको कम करने का काम करता है। कॉर्टिसोल जो है बेसिकली ये एक स्ट्रेस हार्मोन होता है जो हमारी बॉडी के अंदर स्ट्रेस, एंग्जाइटी और डिप्रेशन पैदा करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो क्योंकि अश्वगंधा इसमें इस्तेमाल की जा रही है तो उसकी वजह से ये सभी चीज़ें भी कम होती हैं और ओवरऑल एक रिलैक्सेशन मिलता है हमें और Blood Pressure कम करने में भी मदद मिलती है। जटामासी की अगर मैं बात करूं तो ये हमारी अंदर एक साउंड स्लीप को प्रमोट करता है। जब हम अच्छी स्लीप में सोते हैं तो उसकी वजह से अगेन हमारा जो हार्ट है वो रिलैक्स करता है, हमारे ब्लड वेसल्स रिलैक्स करती हैं और हमें स्ट्रेस, एंग्जाइटी में तो हेल्प मिलती ही है और उसके साथ साथ हमारा जो Blood Pressure है वो भी कम होने में मदद मिलती है। अर्जुन की अगर मैं बात करूं तो इसके बारे में तो आप जानते ही हैं कि ये एक बहुत ही बढ़िया हर्ब है जो कि हमारे दिल के लिए एक बहुत ही अच्छा प्रोटेक्टिव फैक्टर होती है। करीब करीब दिल की सभी बीमारियों में ये हेल्पफुल होता है, स्पेशली अगर हम बात करें कोलेस्ट्रॉल की या Blood Pressure की, तो इन दोनों ही चीज़ों को कम करने में अर्जुना एक बहुत ही अच्छी हर्ब माना जाता है। अब ये जितनी भी हर्ब्स हैं इनको अलग-अलग अगर आप लेते हैं तो उससे आपको इतने ज़्यादा बेनिफिट्स नहीं मिलते हैं और लेना भी पॉसिबल नहीं होता है। तो क्योंकि कॉम्बिनेशन में आपको ये सभी चीज़ें इस प्रोडक्ट के अंदर मिल रही हैं जिसका नाम है NVeda B Capsules, तो ये सभी चीज़ें कॉम्बिनेशन में जब आप लेंगे तो उसकी वजह से आपको ज़्यादा अच्छे सिनर्जिस्टिक इफेक्ट मिलते हैं और Blood Pressure काफ़ी इफेक्टिवली और काफ़ी तेज़ी के साथ आपका कम होना शुरू हो जाता है। इस प्रोडक्ट को अगर आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए आप इसको डायरेक्टली ऑर्डर कर सकते हैं एनविदा की अपनी वेबसाइट से भी, या फिर आपके नज़दीकी किसी मेडिकल स्टोर से भी आप पता कर सकते हैं। अगर वहाँ अवेलेबल है तो डायरेक्टली वहाँ से लेके इसको स्टार्ट कर दीजिए यूज़ करना। अदरवाइज़ अगर आपके आसपास अवेलेबल नहीं है तो इसको आप ऑनलाइन Amazon या Flipkart जैसी वेबसाइटों से भी ऑर्डर कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन ऑर्डर करना है तो उसके लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा और पिन कमेंट में भी लगा दूंगा, तो अगर आप चाहें वहाँ से क्लिक करके डायरेक्टली इसको ऑर्डर कर दीजिएगा। आपको Blood Pressure control करने में और इस तरह की प्रॉब्लम्स को दूर करने में आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी इस प्रोडक्ट की मदद से। जहाँ तक बात आती है इस प्रोडक्ट की डोजेज की, तो इसको इस्तेमाल करने के लिए आपको दिन में दो कैप्सूल लेने होते हैं। एक कैप्सूल आप लीजिए सुबह नाश्ता करने के बाद और एक कैप्सूल लीजिए आप रात को खाना खाने के बाद। करीब 15 से 20 मिनट बाद अगर इसको आप लेंगे खाने के तो आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और इसका एब्जॉर्प्शन भी काफ़ी अच्छा होगा। अगर आप ऑलरेडी कोई दवाई ले रहे हैं Blood Pressure की तो आपको कभी भी अचानक से अपनी जो दवाई है वो बंद नहीं करनी है बिना डॉक्टर के परामर्श के।
इस दवाई को अपनी एग्जिस्टिंग मेडिसिन के साथ आप लेना स्टार्ट करिए और यूजुअली करीब तीन हफ्ते के अंदर आपका जो Blood Pressure है वो बहुत अच्छी तरह से कंट्रोल होना शुरू हो जाता है। और फिर उसके बाद आप धीरे-धीरे अपने डॉक्टर की सलाह से, उसकी एडवाइस से अपनी जो allopathic मेडिसिन है या तो उसकी डोज धीरे-धीरे कम कर सकते हैं या फिर उसको बंद भी कर सकते हैं। लेकिन बिना अपने डॉक्टर के परामर्श के, बिना उनकी एडवाइस के आपको अपनी allopathic मेडिसिन या कोई भी जो आप मेडिसिन लेते हैं अपने Blood Pressure को कंट्रोल करने के लिए, वो अचानक से अपने आप नहीं छोड़नी है, उसके साथ ही इस मेडिसिन को आपको इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इसमें बताए गए जो ये फार्मूलाज थे, जो होम रेमेडीज़ थी, वो आपको ज़रूर इफेक्ट देंगी और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे आपको in terms of controlling your blood pressure. दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। हमारे चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए ताकि आने वाले समय में भी आपको हमारी सभी वीडियोज़ समय रहते देखने को मिल जाएँ। अगर आपके कुछ थॉट्स हैं, कुछ कमेंट्स हैं या आप कुछ और जानना चाहते हैं इस बारे में मुझसे, तो कमेंट सेक्शन में अपने थॉट्स लिख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियोस बनाऊं आने वाले समय में किसी पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में, तो वो भी आप मुझसे शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। मैं आपके सभी कमेंट्स को पढ़ता हूं, बट अनफॉर्चुनेटली सभी का जवाब तो नहीं दे पाता। कोशिश करता हूं जितना ज़्यादा से ज़्यादा जवाब दे सकूं, क्योंकि थोड़ा टाइम की शॉर्टेज रहती है तो उसकी वजह से आ, मैं सभी का जवाब नहीं दे पाता हूँ। बट आप जितने भी कमेंट्स करते हैं सबको पढ़ता ज़रूर हूँ। तो अपने कमेंट्स करते रहिए ताकि मुझे मोटिवेशन भी मिलता रहे और आने वाले समय में किस तरह की वीडियोज़ आप देखना चाहते हैं ये भी मुझे मालूम चलता रहे। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.